Good morning everyone, I am Nandini. Welcome to our channel wifistudywithnandini, जहाँ पर हम डिस्कस कर रहे हैं 17 फेब के करंट अफेयर के बारे में। तो आइए देखते हैं क्या है हमारे पास। पहली बात हम करेंगे विश्व मानव आत्मा दिवस के बारे में, जो हर साल 17 फरवरी को मनाया जाता है और इस बार भी 17 फरवरी 2023 को मनाया जाएगा। इसकी स्टार्टिंग किसने करी थी मानव, विश्व मानव आत्मा दिवस के रूप में? तो 2003 में माइकल लेवी के द्वारा स्टार्ट करा गया था। मानवीय भावनाओं का विकास करना, शांतिपूर्ण और प्रेमपूर्ण तरीके से उस अपने जीवन को जीने के लिए उसको प्रोत्साहित करना और साथ में ही आध्यात्मिक विकास करना इसका मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट हम बात करेंगे सेंट्रल मिनिस्ट्री और दक्षिण अफ्रीका के बीच में एक एमओयू पर हस्ताक्षर करने की मंजूरी दे दी गई है सत्रह पंद्रह फरवरी को। अच्छा, ये किस लिए करा गया है? तो विकलांगता क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत और दक्षिणी अफ्रीका के बीच में समझौतों को बढ़ाने के लिए ऐसा किया गया है, कार्य करने के लिए ऐसा किया गया है, जिसके तहत दोनों देश बड़ी संख्या में जो दिव्यांगजन हैं उनको लाभान्वित करने वाले विशेष प्रकार के नियम कानून और साथ में योजनाएँ बनाएँगे और उनके लिए वैज्ञानिक टिकाऊ, टिकाऊ और कम लागत वाली सहायक सामग्रियों और सहायक उपकरणों की आवश्यकता पर जोर देंगे और इस तरीके की चीजों का निर्माण भी किया जाएगा। दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति कौन है? तो सिरिल रामफोसा है। वहां की मुद्रा रैंड है और राजधानी केप टाउन है। केप टाउन विधायी राजधानी है, कार्यकारी राजधानी प्रिटोरिया है और न्यायिक राजधानी ब्लूमफोंटेन है। नेक्स्ट हम बात करेंगे शिंकू ला टनल के बारे में, जो लद्दाख में कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए जिसका निर्माण किया जाएगा और जिसकी घोषणा कैबिनेट ने 15 फरवरी को कर दी है। ये जो ये बनाया जाएगा ये 4.1 किलोमीटर लंबा होगा टनल और साथ में ही Nimmu Padam Darcha road link, road link पर बनाया जाएगा। इसमें जो लागत आएगी वो 1681 करोड़ रुपए की लागत की संभावना है और कहा जा रहा है कि दिसंबर 2025 तक ये बनकर तैयार हो जाएगी। अगर शिंकुला टनल के बारे में बात करें तो ये जो शिंकुला दर्रा है उस पर सोलह सौ, सोलह हजार पाँच सौ अस्सी फीट की ऊंचाई पर बनाया जाएगा और लद्दाख और हिमाचल प्रदेश की सीमा पर एक पहाड़ी दर्रा है, ठीक है। और हिमाचल प्रदेश में लेह लद्दाख की जास्कर घाटी को लाहौल से जोड़ने का काम करेगा और ये रोहतांग दर्रे के उत्तर में स्थित है, यानी जब आप मैप देखेंगे ना और उसमें जो रोहतांग दर्रा है उसके उत्तर की तरफ ये स्थित है। और ल-, जो हिमाचल प्रदेश में लेह लद्दाख की जास्कर घाटी की लाहौल को जोड़ने का ये काम करेगा। नेक्स्ट शिंकुला ला टनल के बारे में अगर हम बात करें और तो इसकी जो, इसको जो बनाया जा रहा है वो बी आर ओ, ठीक है, यानी सीमा सड़क संगठन, उसके द्वारा बनाया जा रहा है। हमें पता है कि ये ऐसा संगठन है जो भारत की सीमाओं पर रोड का, टनल का, पुल का निर्माण करता है, ठीक है। और इसकी लंबाई हमने बात कर ली है। इसके महत्व क्या है, क्यों बनाया जा रहा है, तो महत्व के ऊपर अगर हम बात करें तो सबसे पहले तो कोई भी मौसम हो, ठीक है, हमें पता है कि लद्दाख का जो एरिया है वहां पर बर्फबारी होती है और साथ में साथ में ही जो है भूस्खलन की भी संभावना है। तो बहुत सारा ऐसा गर्मी है, वहाँ पे ठंड का टाइम है, ठीक है ना, तो बर्फ जमने की संभावना होती है ज्यादातर। तो जो ये सुरंग है वो लद्दाख के सभी मौसम में एक सड़क संपर्क का काम करेगी और केंद्र शासित प्रदेश के जो सीमावर्ती क्षेत्र हैं उनके लिए एक छोटा सा मार्ग प्रदान करेगी। और साथ में अगर मार्ग अच्छा है, रोड अच्छा है, तो इससे क्या होगा, पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा, स्वास्थ्य और शिक्षा को भी बढ़ावा मिलने की संभावना है। राष्ट्रीय सुरक्षा की दृष्टि से भी ये महत्वपूर्ण है और सुरक्षा बलों की आवाजाही के लिए भी काम किया जा सकता है इसके द्वारा, यानी शिंकुला सुरंग के द्वारा। नेक्स्ट हम बात करेंगे विश्व बैंक के चीफ हैं जिनका नाम है डेविड मालपास। उन्होंने इस्तीफा दे दिया है और इनका जो कार्यकाल मूल रूप से 2024 को समाप्त हो जाएगा, ठीक है। और 2019 में संयुक्त राज्य अमेरिका में रिपब्लिकन प्रशासन द्वारा 2019 में उन्हें यहाँ नियुक्त किया गया था। विश्व बैंक का जो अध्यक्ष होता है उसकी नियुक्ति अमेरिका के द्वारा ही किया जाता है ऑलमोस्ट, ठीक है। और मालपास का अगर विश्व बैंक वाला जो कार्यकाल है उसके बारे में अगर हम देखें तो उन्होंने कोविड नाइन्टीन वाला जो टाइम पीरियड है, यूक्रेन और रूस का जो आक्रमण है, यूक्रेन पर जो रूस का आक्रमण है, आर्थिक मंदी जैसे वैश्विक संकटों को देखा है और साथ में उन्होंने काम भी अच्छा करा है। द बैंक समूह ने विकासशील देशों के लिए अपने जलवायु वित्त को दुगुना करा था और पिछले साल रिकॉर्ड 32 बिलियन डॉलर तक ये चला गया था। यानी विकासशील देशों को प्रोत्साहित करना, उनको वित्त प्रदान करना, फाइनेंशियली उनको हेल्प करना, ये कुछ महत्वपूर्ण काम थे जो मालपास के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट हम बात करेंगे विश्व बैंक का परिचय लेंगे। तो देखो, विश्व बैंक दुनिया भर के विकासशील देशों के लिए वित्तीय और तकनीकी सहायता का एक महत्वपूर्ण स्रोत है, ठीक है। स्पेशली जो फाइनेंशियल हेल्प है वो विश्व बैंक के द्वारा किया जाता है विकासशील देशों के लिए। इसकी जो स्थापना है जुलाई 1944 में हुई थी और इसका मुख्यालय संयुक्त राज्य अमेरिका के वॉशिंगटन डीसी में है। सामान्य अर्थों में इन्हें बैंक नहीं है बल्कि गरीबी को कम करने और विकास का समर्थन करने के लिए एक अनूठी साझेदारी है। मतलब बैंक इसका सिर्फ नाम है, लेकिन स्पेशली इसका जो काम है, इसका जो फोकस है कि वो वो कि, वो है कि किस तरीके से गरीबी को कम किया जाए और विकास की जो प्रक्रिया है उसको कैसे बढ़ावा दिया जाए विश्व, पूरे विश्व के देशों के साथ मिलकर। विश्व बैंक समूह के पाँच संस्थान है, यानी इसके जो फाइव जो इंस्टीट्यूट हैं वो मिलकर काम करते हैं, जैसे आईएफसी अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम, आईबीआरडी पुनर्निर्माण और विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय बैंक, इन सब के बारे में हम पढ़ते भी रहते हैं बीच बीच में। मिगा एमआईजीए बहुपक्षीय निवेश गारंटी एजेंसी, आईडीए अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ और आईसीएसआईडी निवेश विवादों के निपटान के लिए अंतर्राष्ट्रीय केंद्र। यानी ये पाँच इंस्टीट्यूट हैं जिनके हेल्प के साथ विश्व बैंक पूरी दुनिया में काम करता है गरीबी और विकास को बढ़ाने के लिए, गरीबी को खत्म करने के लिए।
नेक्स्ट हम बात करेंगे आर्थिक राजधानी मुंबई के बारे में। एक लिस्ट जारी करी गई है सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहरों की, ठीक है? ये लिस्ट किसके द्वारा जारी करी गई? तो Swiss air tracking index I Q air के अनुसार जारी करी गई है। और इन्होंने बोला है कि भारत में जो आर्थिक राजधानी है मुंबई, वो दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहर है। उनतीस जनवरी से 8 फरवरी के बीच में जो सर्वे कराया गया, उसमें कहा गया कि इस इस टाइम पीरियड में, यानी 29 जनवरी से 28 फरवरी के बीच में मुंबई दुनिया का सबसे प्रदूषित शहरों में दूसरा स्थान रखता है। 71 परसेंट मुंबई की हवा में पार्टिकुलेट मैटर लोड का कारण निर्माण की धूल और अन्य स्रोतों में जैसे कारखाने, बिजली संयंत्र हैं, दिल्ली टॉप टेन की लिस्ट से बाहर हो गया है, जबकि दिल्ली हमेशा क्या होता है, हाईएस्ट पे रहता है। और ये जो लिस्ट दी गई है उसमें देख सकते हैं आप कि फ़र्स्ट नंबर पे लाहौर है पाकिस्तान का, दूसरे नंबर पर मुंबई है भारत का, काबुल काबुल अफ़गानिस्तान का थर्ड नंबर पर, काओशुंग ताइवान का फोर्थ नंबर पर और फिफ्थ नंबर पर बिश्केक किर्गिस्तान का है। और बाकी ये लिस्ट आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। अब आई क्यू एयर क्या है? तो देखो, ये एक ऐसा ट्रैकिंग इंडेक्स है जो real time world wide air quality monitor करता है और United Nation Environment Programme UNEP और ग्रीन पीस के साथ मिलकर काम करता है। साथ में ही केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड सीपीसीबी के डेटा का उपयोग कर मतलब जो डेटा सीपीसीबी उपलब्ध कराता है, उस डेटा का भी ये उपयोग करता है और भारत में वायु गुणवत्ता को मापता है। अमेरिकी वायु गुणवत्ता सूचकांक AQI मानकों के अनुसार शहर को हेल्दी, अनहेल्दी और खतरनाक में वर्गीकृत किया जाता है, जो भारत की तुलना में अधिक कठोर है। यानी जो अमेरिका का जो वायु गुणवत्ता सूचकांक है, उसके अनुसार क्या किया जाता है कि जो मानक हैं, उन मानकों के अनुसार जितने भी शहर हैं, उनको हेल्दी, अनहेल्दी और खतरनाक इन तीन पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, जिससे कि उनको एक्चुअल रिपोर्ट पता चले उस पर्टिकुलर शहर का, उस पर्टिकुलर एरिया का। नेक्स्ट हम बात करेंगे आईसीआईसीआई बैंक और बीएनपी पारिबा ने एक बैंकिंग समझौते पर हस्ताक्षर करा है। और बीएनपी पारिबा जो बैंक है वो फ्रांस का सबसे बड़ा बैंक है और अगर हम देखें तो यूरोप का भी सबसे बड़ा बैंक है। स्पेशली जो यूरोपीय कॉरिडोर है और भारत, इन दोनों के बीच में कॉरपोरेट ग्राहकों को वित्तीय सेवाएँ प्रदान करने के लिए, व्यवसाय को बढ़ाने के लिए, कंपनियों को प्रोत्साहित करने के लिए, स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के लिए ऐसा समझौता किया गया है। आईसीआईसीआई बैंक के जो कार्यकारी निदेशक हैं वो कौन है? अनूप बागची। तो अनूप बागची ने ये कहा है कि जो हम आईसीआई बैंक है और बीएनपी पारिबा के ग्राहकों को समर्थन करेगा और भारत में जो उनका कारोबार है उनको बढ़ाने में विशेष योगदान देगा। और जो ये पारिबा बैंक है वो भी यूरोप में भारत के व्यापार को बढ़ाने में विशेष योगदान प्रदान करेगा, जिससे कि दोनों की अर्थव्यवस्थाएँ मज़बूत होंगी और साथ में ही जो कॉरपोरेट जगत है उनको वित्तीय सुविधाएँ भी प्रदान की जाएँगी।
अगर हम बी एन पारिबा के बारे में बात करें तो ये एक फ्रांसीसी अंतर्राष्ट्रीय बैंकिंग समूह है जिसकी स्थापना 2000 में बंके नेशनल डी पेरिस और परिबास के बीच विलय के साथ हुई थी। मतलब 2000 में दो बैंक थे, बंके नेशनल डी पेरिस और परिबास, इन दोनों का विलय हुआ था जिसके पास बी एन पी पारिबा बना था। ठीक है, अगर हम देखें तो फ्रांस, जो फ्रांसीसी बैंकिंग समूह है एक और सबसे बड़ा फ्रांसीसी, फ्रांस का बैंक है, साथ में यूरोप का भी सबसे बड़ा बैंक है और दुनिया में अगर वित्त और फाइनेंस की दृष्टि से देखें, संपत्ति के दृष्टि से देखें तो दुनिया का सातवां सबसे बड़ा बैंक है और पाँच महाद्वीपों के बहत्तर देशों में ही काम करता है और 1860 से भारत में है ये। ठीक है, और प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थानों में से एक है जो कॉरपोरेट और संस्थागत बैंकिंग और व्यक्तियों के लिए निवेश की सेवाओं को उपलब्ध कराता है, वित्तीय सेवाएँ प्रदान करता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे आरबीआई के बारे में, जिसने पेमेंट एग्रीगेटर लाइसेंस के लिए 32 संस्थानों को ऑफिशियली मंजूरी दे दी है। अच्छा, अब ये पेमेंट एग्रीगेटर क्या होता है? तो देखो, पेमेंट एग्रीगेटर का मतलब होता है एक वो माध्यम जिसके माध्यम से पैसे का ट्रांजैक्शन होता है, पैसे का ट्रांसफर होता है। कहाँ से? ग्राहक से दुकानदार को, और या फिर जो है उपभोक्ता से किसी इंस्टीट्यूट को, किसी संस्था को, किसी कंपनी को। मतलब एक पैसे का, का जो ट्रांजैक्शन का माध्यम है इजी वे में, उसको बोलेंगे पेमेंट एग्रीगेटर, जैसे हम पेटीएम का प्रयोग करके करते हैं। तो आरबीआई ने इसी काम को आगे बढ़ाते हुए ऐसा करा है। अच्छा, कुछ कंपनियाँ हैं जिसके यहाँ पे नाम लिखे गए हैं जिसको आरबीआई ने मंजूरी दी है, जिसमें जिसमें से Amazon Pay India private limited, Google India digital services private limited, Infibeam Avenues limited, Reliance payment solution limited और जोमैटो पेमेंट्स प्राइवेट लिमिटेड मुख्य हैं। और इसके साथ साथ और भी कंपनियाँ हैं जिनको आरबीआई ने पेमेंट एग्रीगेटर लाइसेंस प्रदान किया है। अच्छा, सबसे पहले payment and settlement system act 2007 आया था, जिसके तहत पेमेंट और सेटलमेंट सिस्टम को आगे बढ़ाते हुए, पेमेंट को और इजी करते हुए आरबीआई के द्वारा ऐसा करा गया है। पेमेंट एग्रीगेट का काम दुकानदार और ई कॉमर्स साइट्स को पेमेंट सर्विसेज उपलब्ध कराना है। अच्छा, इससे ग्राहकों से सभी तरीके से पैसे ले लिया जा सकता है और दुकानदारों को बैंक खाता खोलने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। अभी तक 185 से अधिक फिनटेक कंपनियाँ और स्टार्टअप्स ने पेमेंट एग्रीगेटर लाइसेंस के लिए आवेदन किया है आरबीआई में। नेक्स्ट हम बात करेंगे पेटीएम पेमेंट्स बैंक यूपीआई लाइट फीचर लॉन्च करने वाला पहला बैंक बन गया है। अब इसके माध्यम से क्या क्या है इसको थोड़ा समझते हैं। तो इसमें छोटे मूल्य का जो भुगतान है, लेन देन है, उसको बड़ी आसान तरीके से किया जा सकता है। और जो ये डिटेलिंग है इसकी, है ना, इसका जो लेन देन का प्रोसेस है या जो इसकी डिटेलिंग है, वो बैंक खाते में न दिखकर या बैंक पासबुक में न दिखकर कहाँ दिखेगा? पेटीएम बैलेंस और हिस्ट्री सेक्शन में दिखाई देगा। इससे क्या होगा? इससे बड़ी संख्या में छोटे छोटे जो अमाउंट है उसको बिना चिंता किए कई बार में इसको हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ठीक है ना। अच्छा, इससे जो पेमेंट की प्रक्रिया है वो आसान भी बनेगी और तेज भी बनेगी। साथ में ही इसमें आप अधिकतम दिन में चार हजार रुपए का ट्रांसफर कर सकते हैं और जो पीयर टू पीयर और पर्सन टू मर्चेंट लेन देन की सुविधा को बढ़ावा देगा। सितंबर 2022 में ही भारतीय रिजर्व बैंक ने इसका जो मॉडल है, इसका जो फीचर है वो लॉन्च कर दिया था, उसके बारे में बता दिया था। अब ऑफिशियली ये सर्विस में आ जाएगा, ठीक है ना। तो यानी दो बैंक खातों के बीच में तुरंत जो धन को हस्तांतरित करना है, पैसे का लेन देन है, उसको मोबाइल उपकरणों के माध्यम से बहुत जल्दी किया जा सकता है। ऐसा फीचर लाया गया है पेटीएम पेमेंट्स बैंक के द्वारा। नेक्स्ट हम बात करेंगे, जैसा कि हमको पता है कि जब सेंट्रल गवर्नमेंट का बजट रिलीज हो जाता है तो उसके बाद और भी स्टेट और यूटी हैं जो अपने बजट को रिलीज करते हैं। तो इसी क्रम में हम देख रहे हैं कि एजुकेशन में सबसे ज़्यादा खर्च करने वाला जो यूटी है या जो राज्य है वो कौन बन गया है, तो सबसे ज़्यादा खर्च करने वाला जो यूटी है वो दिल्ली बन गया है, जिसने अपने बजट का 22% खर्च किया है एजुकेशन पर। और उसके बाद जो है आसाम है जो 20% खर्च कर रहा है और हिमाचल प्रदेश 19% खर्च कर रहा है एजुकेशन पर। और इसी सीरीज को, इसी जो लिस्ट है इसको ज्वाइन करते हुए छत्तीसगढ़ फोर्थ नंबर पर आ गया है जो 18.82% आवंटित करा है जिसने एजुकेशन के लिए, और बिहार आ गया है फिफ्थ नंबर पर जिसने 18.3% आवंटित करा है एजुकेशन के लिए। जब राष्ट्रीय सैंपल सर्वेक्षण 2018 हुआ था तो उसमें छत्तीसगढ़ की जो साक्षरता दर थी वो क्या थी, 77.9% थी, और बिहार की जो साक्षरता दर थी वो कितनी थी, 70.9% थी। तो इसी को इम्प्रूव करने के लिए ये जो बजट है वो एजुकेशन में बढ़ाया गया है इन दोनों स्टेट के द्वारा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में। जब अभी बजट आया है तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने अनाउंसमेंट करा है कि उनके कुल बजट का 16.51% यानी चौवालीस हजार चौरानवे करोड़ रुपए शिक्षा पर आवंटित किया जाएगा, जो पिछले साल की तुलना में 8% अधिक है। और अगर हम साक्षरता दर के बारे में बात करें तो सबसे फर्स्ट नंबर पे सबसे ज्यादा साक्षरता कहाँ पर है, केरल की है 96.2, तमिलनाडु की 82.9, छत्तीसगढ़ की 70.28, पश्चिम बंगाल की 76.26, यूपी में 70 67.68, राजस्थान में 66.11 और बिहार में 61.8 प्रतिशत की साक्षरता दर बताई जा रही है।
नेक्स्ट हम बात करेंगे भारत और स्पेन के बारे में, जिसमें भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और स्पेन की तरफ से जो आए थे पेड्रो सांचेज, उनके बीच में कुछ विषयों को लेकर सहमति व्यक्त हुई है कि इन विषयों पर वो आगे काम करेंगे। 15 फरवरी को ऐसा किया गया। अब वो विषय इंपॉर्टेंट है, वो विषय कौन से हैं वो देख लेते हैं। तो डिजिटल बुनियादी ढांचा, जलवायु कार्यवाही, स्वच्छ ऊर्जा और सतत विकास जैसे मुद्दों पर सहयोग करने की बात की गई है। भारत स्पेन के संबंधों के बारे में बात करें तो जो यूरोपीय संघ है उसके जितने भी देश हैं उसमें से सबसे ज्यादा व्यापार करने की लिस्ट में भारत सातवें नंबर पर व्यापार करता है। सातवें नंबर पर स्पेन आता है जिससे भारत व्यापार करता है। 1972 में व्यापार और निवेश संबंधों को अधिक मजबूत करने के लिए आर्थिक सहयोग पर भारत स्पेन संयुक्त आयोग की स्थापना की गई थी, जिससे कि भारत और स्पेन के जो संबंध है वो और स्ट्रांग हुए थे और व्यापारिक रूप से भी एक दूसरे को आर्थिक रूप से भी मदद पहुँची थी। भारत किन चीजों का निर्यात करता है स्पेन पर, अगर इसके बारे में हम देखें तो कार्बनिक रसायन, वस्त्र, लोहा, इस्पात उत्पाद, मोटर वाहन घटक, समुद्री उत्पाद उत्पाद और चमड़े जैसी चीजें हैं जिनका भारत निर्यात करता है स्पेन को। देखो, भारत और स्पेन के बीच में द्विपक्षीय समझौते हुए हैं, वो कब कब हुए, किस किस सन में हुए, ये हम देख सकते हैं। ये लिस्ट दी गई है और आप इसको वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे लद्दाख का जो पैंगोंग झील है उसमें फ्रोजन लेक मैराथन आयोजित किया जा रहा है। फ्रोजन लेक मैराथन का मतलब है कि पैंगोंग झील जम गई है और उसके ऊपर मैराथन करा जा रहा है। इसकी जो ऊंचाई है वो तेरह हजार आठ सौ बासठ फीट की ऊंचाई है और 21 किलोमीटर की दूरी तय करी जाएगी और 20 फरवरी का इसका आयोजन करा जाएगा। आयोजन किसके माध्यम से किया जाएगा तो भारतीय सेना और आईटीबीपी यानी भारत तिब्बत सीमा पुलिस, इनके बीच में आयोजित किया जा रहा है। मैराथन लुकुंग से शुरू होकर मानव मानगांव तक समाप्त हो जाएगी, यानी जो लद्दाख का एरिया है लुकुंग वहाँ से स्टार्ट होगी और जो समाप्ति कहाँ पर होगी, मान गांव पर समाप्त हो जाएगा। इसमें कुल भारत और विदेश से आए हुए 75 एथलीट पार्टिसिपेट कर रहे हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे भारत और फिजी के बारे में, जिन्होंने एक एमओयू पर हस्ताक्षर करा है। ये समझौता है राजनयिक और आधिकारिक पासपोर्ट धारकों के लिए वीजा छूट पर समझौता करा गया है। 16 फरवरी को विदेश मंत्री एस जयशंकर और फिजी के प्रधानमंत्री थे सितवनी राबुका, उनके बीच में ऐसा करा गया। और साथ में ही भारत और फिजी ने सुवा में स्टेट हाउस की सोलराइजेशन का भी उद्घाटन करा और भारत पहला देश है जिसने प्रशांत द्वीप समूह में इस तरीके के समर्थन को बढ़ावा दिया है। इस वीजा समूह जो ये जो समझौता हुआ है इसके माध्यम से क्या होगा, दोनों देशों के बीच में जो यात्रा है उसको प्रोत्साहित किया जाएगा। और हमको अच्छे से पता है कि भारत का फिजी से जो राजनयिक संबंध है वो पहले से ही बहुत ज्यादा स्ट्रांग है।
फिजी गणराज्य के बारे में बात करें तो जब आप मैप देखेंगे, प्रशांत महासागर वाला एरिया देखेंगे तो वहाँ पर दक्षिणी प्रशांत महासागर में लगभग 300 द्वीपों का एक समूह है फिजी गणराज्य, जिसकी राजधानी है सुवा, मुद्रा है फिजियन डॉलर और यहाँ के राष्ट्रपति हैं विलियम कोटोनिवेरे और प्रधानमंत्री हैं सितवेनी राबुका। नेक्स्ट हम बात करेंगे इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के बारे में, जिसके निदेशक हैं doctor S S V Ram Kumar. उन्होंने बेंगलुरु में इंडिया एनर्जी वीक में बोलते हुए कहा कि इंडिया ऑयल क्या करेगी, एक भारतीय पीएसयू रिफाइनर 2030 तक एक सौ सैंतीस हजार टन प्रति वर्ष ग्रीन हाइड्रोजन की सुविधा उपलब्ध करा देगी, ऐसा कहना है। और उन्होंने कहा, कहा है कि इस लक्ष्य को पूरा करने के लिए सबसे पहले पानीपत रिफाइनरी में सात हजार टीपीए इलेक्ट्रोलिसिस प्लांट लगाया जाएगा इंडियन ऑयल के द्वारा, जिससे कि बायोमास गैसीकरण भारत में हरित हाइड्रोजन के उत्पादन का एक बेहतर तरीका बन सके, और ऐसा है भी भारत के अंदर। और साथ में ये भी बोला गया कि अगर ऐसा हो जाएगा तो इस, इससे क्या होगा, भारत में इन्वेस्टमेंट्स बढ़ेंगे, नौकरियाँ बढ़ेंगी और जो ग्रीन हाइड्रोजन सेक्टर में एक विशाल कैपेबल और कैपेसिटी वाला एक प्रोजेक्ट स्टार्ट कर दिया जाएगा। साथ में ही जो भारत का विजन है जीरो कार्बन, उसको भी पाया जा सकता है। हम बात कर रहे हैं ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में। ये कहा जाता है कि जो हाइड्रोजन है वो ऊर्जा का सबसे बड़ा वाहक माना जाता है और इसका, इसका जो प्रोडक्शन है वो पानी से, जीवाश्म ईंधन से और बायोमास के द्वारा हो सकता है और इसका जो इस्तेमाल है वो हम ऊर्जा और ईंधन को बनाने के रूप में, ईंधन के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। हाइड्रोजन और अमोनिया भविष्य के लिए ईंधन के सबसे बड़े सोर्स के रूप में काम कर रहे हैं। और अगर हम ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में बात करें तो जीरो कार्बन का उत्सर्जन इसके द्वारा होगा और इसीलिए इसको नवीकरणीय ऊर्जा के सोर्स के रूप में अपनाया जा रहा है। और इस आप देखेंगे कि बहुत सारे स्कीम्स बने हैं और इसके ऊपर दूसरे देशों के साथ मिलकर भारत कई सारे स्कीम्स भी बना रहा है और साथ में भारत खुद भी ऐसा करने की दिशा में आगे बढ़ रहा है। अब हम बात करेंगे ब्लैक बॉक्स के बारे में, जिसको बनाया गया है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा। तो इस ब्लैक बॉक्स के उपयोग के लिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को मंजूरी मिल गई है। किसने मंजूरी दी है? तो डीजीसीए ने मंजूरी दी है। डीजीसी क्या है? तो नागरिक उड्डयन महानिदेशालय है। अच्छा, ये जो ब्लैक बॉक्स है इसमें दो मेमोरी है जिसके माध्यम से इसको बनाया गया है, सीवीआर और एफडीआर। सीवीआर का फुल फॉर्म क्या है? कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर, और एफडीआर का फुल फॉर्म क्या है? तो फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर। यानी इस डेटा के माध्यम से ही हवाई जहाज का अगर विमान दुर्घटना होती है तो उस समय जो कुछ भी होता है, जो भी गतिविधियाँ होती हैं, उसको रिकॉर्ड करने का काम किया जाता है। ये आप देख भी रहे हैं, स्क्रीन पर है ये, ये नारंगी रंग, रंग का मेमोरी कार्ड है एक तरीके से, जिसका नाम है ब्लैक बॉक्स।
जहाज़ की उड़ान के दौरान जो भी गतिविधियाँ हो रही हैं, उसको रिकॉर्ड कर लिया जाएगा फ़्लाइट डाटा रिकॉर्डर के माध्यम से, ठीक है? अब जो विमान की अगर दुर्घटना भी होती है तो भी फ़्लाइट डेटा रिकॉर्डर के माध्यम से सारी जो रिकॉर्डिंग है, सारी जो गतिविधियाँ हैं, उसको रिकॉर्ड कर लिया जाएगा, इसीलिए ब्लैक बॉक्स का प्रयोग किया जा रहा है। अच्छा इसको जो है मज़बूत धातु टाइटेनियम से बनाया गया है, ताकि कुछ भी दुर्घटना होती है तो ये ब्लैक बॉक्स सुरक्षित रह जाए। सबसे पहले 1950 में इसको बनाने की शुरुआत करी गई थी और सबसे पहला जिसने ब्लैक बॉक्स बनाया था वो कौन थे? तो 1954 में एरोनॉटिकल रिसर्चर थे डेविड वॉरेन, उनके द्वारा इसका आविष्कार किया गया था और इसको बनाने की कोशिश की गई थी। अब हम बात करेंगे सूरज के बारे में। सूरज वो नहीं है जो हमें दिखता है, सन के बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं जिससे हमें गर्मी मिलती है। यहाँ पर सूरज एक ड्रोन है और किससे चलने वाला है? सौर ऊर्जा से चलने वाला ड्रोन है, जिसको बनाया गया है स्टार्टअप कंपनी गरुड़ एरोस्पेस के द्वारा। और एयरो इंडिया 2023 में इसको दिखाया गया है, इसकी प्रदर्शनी करी गई है। हमने पहले पढ़ा था कि एरो इंडिया 2023 स्टार्ट कर दिया गया है और उसमें नए स्टार्टअप्स को प्रमोट किया जा रहा है और नई नई वस्तुओं की प्रदर्शनी करी जा रही है, स्पेस से रिलेटेड या कोई उपकरण, हथियार से रिलेटेड ऐसी चीजें प्रदर्शित करी जा रही हैं। तो इसी क्रम में हमने देखा कि एक सूरज भी ड्रोन आया है जिसको सौर ऊर्जा से चलाया जा रहा है। अगर हम इस पर्टिकुलर ड्रोन के बारे में बात करें तो ये 12 घंटे तक उड़ान भर सकता है और ती, तीन हजार फीट की ऊंचाई तक जा सकता है। साथ में ही 10 किलोग्राम का ये वजन भी अपने साथ ले सकता है और इसके अंदर जो कैमरे लगे हैं वो हाई रेजोल्यूशन कैमरे लगे हैं और थर्मल इमेजनरी और लिडार सिस्टम सेंसर पर काम करते हैं ये। साथ ही ये निगरानी के, के लिए बहुत महत्वपूर्ण कैमरे के रूप में ये ड्रोन काम कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे security printing and minting corporation of India limited यानी S P M C I L और एनर्जी रिसोर्सेज इंस्टीट्यूट यानी टेरी टी ई आर आई के बारे में। ठीक है, अब ये क्या कर रहे हैं, तो ये एक ग्राम मॉडल के एकीकृत विकास के लिए इन्होंने एक एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। ये गाँव कौन सा है, तो मध्य प्रदेश का देवास जिला है जिसका सिरोलिया गाँव है। तो उसके विकास के लिए ये दोनों कंपनियाँ मिलकर काम करेंगी। अगर हम ऊर्जा संसाधन संस्थान यानी टी I R I के बारे में बात करें तो इसकी स्थापना 1974 में टाटा समूह के द्वारा की करी गई थी एनर्जी रिसोर्सेज इंस्टीट्यूट के रूप में। 2003 में इसका नाम बदल गया, बदलकर द एनर्जी रिसर्च इंस्टीट्यूट कर दिया गया था। और टेरी का, का जो काम है वो स्पेशली ऊर्जा, पर्यावरण, जलवायु परिवर्तन के लिए अनुसंधान करती है और उनके विकास के लिए काम करती है। इसका जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है और इसके जो महानिदेशक हैं वो कौन है, तो विभा धवन है।
नेक्स्ट हम बात करेंगे टूरिज्म मिनिस्ट्री के बारे में। हम सबको पता है कि टूरिज्म मिनिस्ट्री की तरफ से स्वदेश दर्शन 2.0 और प्रसाद यानी तीर्थ यात्रा, कायाकल्प और आध्यात्मिक विरासत संवर्धन अभियान चलाया जा रहा है और इसी के तहत कर्नाटक के कुछ पर्यटन स्थल, कुछ तीर्थ यात्री केंद्र हैं जिनको चुना गया है उनके विकास के लिए। और वो जगह कौन सी है वो देख लेते हैं। तो माँ चामुंड चामुंडेश्वरी देवी मंदिर मैसूर कर्नाटक का विकास, श्री माधव वन कुंजारुगिरी उडुपी जिला, पापनाश मंदिर बिदर जिला और श्री रेणुका यलम्पा मंदिर सौदत्ती बेलगावी जिला। मतलब इनको चुना गया है विकास करने के लिए। जब ये योजना 2014-15 में स्टार्ट करी गई थी तो इसका नाम प्रसाद था, ठीक है। 2017 में इसका नाम बदलकर प्रसाद कर दिया गया, यानी तीर्थ यात्रा कायाकल्प और आध्यात्मिक विरासत संवर्धन अभियान, जिसका उद्देश्य था कि धार्मिक जो धार्मिक पर्यटन अनुभव को समृद्ध किया जाए, जो पर्यटन के पुराने जो तीर्थ स्थल है हमारे उनको विकसित किया जाए और उनका जो पहचान है उसको फिर से जीवंत किया जाए, है ना, तो उसको रिनो, रिनोवेट किया करा जाए। तो इस क्षेत्र में काम करने के लिए प्रसाद योजना बनाई गई थी। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि भारत में पहली बार AC electrical double decker bus उतारी जा रही है कहाँ पर? औद्योगिक नगर मुंबई में। और देखो ये ई बस है, ई बस का मतलब यहाँ पर जो है आपको चार्जिंग पॉइंट मिलेंगे, इस बस में आपको जो है वाईफाई के कनेक्शन मिलेंगे और इस बस में ये पूरी तरीके से एसी एसी वाली बस है। और कहा जा रहा है कि सबसे पहले 20 बसें निकाली जाएँगी और बाद में यानी साल के अंत तक इसको 200 तक पहुँचाया जाएगा, ठीक है। और सबसे पहले कहाँ पर उतारा जा रहा है तो याद रखेंगे मुंबई में ऐसा किया जा रहा है। अब हम बात करेंगे जी ट्वेंटी सांस्कृतिक समूह की बैठक के बारे में, जो मध्य प्रदेश के खजुराहो में 22 से 25 फरवरी 2023 को होगी सांस्कृतिक मंत्रालय के द्वारा। और साथ में आपको बता दें कि इस बार की जो थीम है वो सांस्कृतिक विरासत का संरक्षण और पुनर्स्थापना है। इसकी जो दूसरी बैठक है वो उड़ीसा के भुवनेश्वर में और तीसरी बैठक कर्नाटका के हम्पी में होगी। इसके अलावा एक एग्जीबिशन भी लगाई जाएगी, जो कहाँ पर लगाई जाएगी तो महाराजा छत्रसाल कन्वेंशन सेंटर में लगाई जाएगी, जिसकी थीम होगी रीड्रेस रिटर्न ऑफ ट्रेसर। इसके साथ साथ जो वसुधैव कुटुंबकम यानी एक पृथ्वी एक परिवार और एक भविष्य के साथ साथ में जो भारत की सांस्कृतिक समृद्धि और विविधता है उसका भी प्रदर्शन किया जाएगा। कल्चर ऑफ लाइफ और नरेंद्र मोदी की जो विचारधारा थी पिछले साल जिन जो इनिशिएटिव उनके द्वारा लिया गया था, मिशन लाइफ पर्यावरण के लिए के लिए जीवन शैली, ये भी प्रमुखता से प्रदर्शित किया जाएगा।
अच्छा, अगर हम सांस्कृतिक कार्यक्रम के बारे में बात करते हैं और स्पेशली जब हम खजुराहो के बारे में बात करते हैं तो खजुराहो जो है यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल के रूप में शामिल हो गया है। और जो इसकी, इसका जो निर्माण है वो कब कराया गया था, किसके द्वारा कराया गया था, तो चोल राजवंश था उनके द्वारा 950 से 1050 के बीच में जो खजुराहो है उसका निर्माण करवाया गया था। और साथ में आपको बता दें कि भारत के सी डब्ल्यू जी के चार प्रा, जो प्राथमिकता वाले क्षेत्र हैं वो कौन से हैं, यानी सांस्कृतिक समूह के जो क्षेत्र हैं वो कौन से हैं, किस पर बात की जाएगी, किस पर काम किया जाएगा, तो वो है सांस्कृतिक संपत्ति का संरक्षण और बहाली, टिकाई टिकाऊ भविष्य के लिए स्थायी विरासत का दोहन करना, सांस्कृतिक और रचनात्मक उद्योगों को बढ़ावा देना, रचनात्मक अर्थव्यवस्था और संस्कृति के संरक्षण और संवर्धन के लिए डिजिटल तकनीकों का लाभ उठाना, इन विषयों पर विचार विमर्श और सहमति व्यक्त करी जाएगी सांस्कृतिक समूह में। नेक्स्ट बात करेंगे अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के बारे में, जिसने ये अनुमान लगाया है कि 2025 तक विश्व की आधी बिजली एशिया महाद्वीप के देशों के द्वारा खर्च की जाएगी, जिसमें चाइना सबसे ऊपर नंबर पर है। साथ में आपको बता दें कि ये भी कहा गया है कि भारत, चीन, जापान और दक्षिणी कोरिया की वजह से ही एशिया नंबर वन पर होगा बिजली खपत के मामले में। भारत सबसे तेज यानी 81 परसेंट वृद्धि करेगा और पन बिजली उत्पादन में भी अगर भारत की स्थिति को देखा जाए तो 2017 से 21 के बीच में 10 परसेंट सालाना को बढ़ाया है भारत ने, है ना। तो इस वजह से कहा जा रहा है कि एशिया महाद्वीप भारत का, एशिया महाद्वीप सबसे ज्यादा बिजली खपत करने वाला महाद्वीप बन जाएगा 2025 तक। नेक्स्ट हम बात करेंगे केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्री कौन है, डॉक्टर मनसुख मंडाविया। तो उनके द्वारा उत्तर प्रदेश के दो जिले आंवला और फूलपुर में Indian farmers fertiliser cooperative limited यानी इफ्को के नैनो यूरिया तरल संयंत्रों का उद्घाटन किया गया। और इसके पहले इफ्को ने गुजरात के कोलन में दो लाख बोतल का उत्पादन प्रतिदिन हो सके इसके लिए एक प्लांट स्थापित किया था, जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया था, है ना। और इसका उद्देश्य क्या है, किसानों की प्रगति को सुनिश्चित करना, उनकी आय में वृद्धि करना। इस वीडियो में इतना ही। आई होप कि आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। आपका दिन मंगलमय हो। Thank you.